हेलो फ्रेंड्स, आप सभी का स्वागत है GAYATRIeducationclasses में। आपको पता है current affairs का ये वीडियो है अपना, और daily current affairs के इस लेक्चर में अब हम बात करेंगे 11 February के, यानी कि जो कल के जो इतने भी इंपॉर्टेंट current affairs हैं, जो सिर्फ इंपॉर्टेंट हैं, सिर्फ उन्हीं पे बात करूंगा, ये नहीं कि आपके लिए कचड़ा वगैरह जैसे नहीं। सिर्फ छह क्वेश्चन हैं दोस्तों, छह क्वेश्चंस जो मुझे लगते हैं बहुत इंपॉर्टेंट है, क्योंकि इसके अलावा कुछ हो ही नहीं सकता, एक दिन में इससे ज़्यादा क्या हो सकता है, ठीक है। तो आपके लिए वीडियो भी लंबी नहीं होगी, छोटा सा वीडियो है, आप छोटी छोटी चीज़ें इसमें जो देखनी है उन्हें याद रख लीजिए, क्या चीज़ मेन कहाँ हुई है, बस इस पर ध्यान रखना है आपका, ठीक है। तो चलो मैं स्टार्ट करता हूँ। करना ये है कि जब भी मैं क्वेश्चंस लेकर के आऊँ तो आप पहले तो क्या करो कि उसके आंसर वहां पे कोशिश करो, है ना, क्योंकि अगर आप डेली current affairs जुड़े हुए हो तो आपको वो आंसर वैसे भी आने चाहिए, आने ही चाहिए। दूसरी इंफॉर्मेशन आपको ये दूंगा मैं, जैसे अपन जो भी पढ़ रहे हैं, ये जो वीकली चल रहा है ना, अपन ऐसे पूरा पर डे तो लाएंगे ही लाएंगे। फिर क्या करूंगा कि संडे को जब आपकी क्लास लूंगा मैं आपके, है ना, तो संडे को जो भी हुआ होगा उस वीक में, जो सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ है, उसका एक वीडियो और छोटा सा आपके लिए बना के रख दूंगा। तो इससे ये होगा कि आप डेली तो देख ही रहे हो, और अगर डेली देख रहे हो तो वो संडे को जब देखोगे तो इन्हीं का पूरा निचोड़ है ना, पूरा सारी चीज़ें उसमें आ जाएंगी। तो आधा घंटा या तीस मिनट में अपन पूरे हफ्ते भर की चीज़ खत्म कर लेंगे, फिर अगला हफ्ता शुरू होगा, फिर उसको हफ्ते में खत्म करेंगे, फिर महीना खत्म होगा, तो पूरे महीने का जो वीक वीक में अपन ने देखा पूरा महीने का उसमें खत्म करें, तो current affairs रिवीजन भी हो जाएगा, सब हो जाएगा। क्लियर है? चलिए स्टार्ट करते हैं। आपको रेडी रहना है, आपको कमेंट करना है, है ना, अपने आंसर जल्दी से करना। तो पहला क्वेश्चन आपके सामने ये है कि भाई परिवर्तन किस, ऊपर मैंने इंग्लिश में भी लिखा हुआ है और हिंदी में भी है, जो बायलैंग्वेज है यहाँ पर, है ना, जिसको जैसा सहूलियत लगे। तो क्वेश्चन ये है कि परिवर्तन, देखिए दोस्तों, परिवर्तन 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 किस बैंक का कॉर्पोरेट सामाजिक दायित्व? ये एक सीएसआर, सीएसआर इंग्लिश में क्या बोलेंगे आप इसे, कॉर्पोरेट सोशल रिस्पॉन्सिबिलिटी, ठीक है। मतलब जितने भी बिजनेस हैं वो अपनी रिस्पॉन्सिबिलिटी मान रहे हैं, सोशल सामाजिक दायित्व ये मान रहे हैं कि हमें क्या करना है, अनुदान देना है, कुछ स्टार्टअप्स को अनुदान देना है। तो बात यह है कि ये जो परिवर्तन नाम का जो ये जो है चल रहा है, तो ये किस बैंक ने शुरू किया है जिसके तहत वो अनुदान देगा, यानी कुछ राशि देना चाहते हैं, तो उन स्टार्टअप्स को देना चाहते हैं जो कि एजुकेशन से जुड़े हुए हैं, है ना, जो एजुकेशन से जुड़े हुए हैं। मुद्दा ये है उनका कि एजुकेशन से जुड़े हुए जितने भी स्टार्टअप्स हैं, तो इनने क्या किया है कि सभी से रजिस्ट्रेशन मांगा है। अब सबकी रजिस्ट्रेशन क्यों मांगा जाता है भाई? अगर मैं आपको पैसे दे रहा हूं, आपकी मदद कर रहा हूं, तो मुझे जानना तो पड़ेगा ना कि आप क्या उद्देश्य लेकर के आ रहे हो, आपके पास एजुकेशन में क्या नया है, आप क्या क्या नया कर सकते हो। तो उसके लिए ये काम किया है, और ये काम किया गया है एचडीएफसी के द्वारा। तो एचडीएफसी ने भैया परिवर्तन नाम का जो है, है ना, कॉर्पोरेट सामाजिक दायित्व अपना निभा रही है, और उसमें वो अनुदान देने वाली है। अनुदान का मतलब कुछ राशि देना होता है, और इसमें उन लोगों ने सोलो उद्यमियों, सोलो उद्यमी मतलब ये जो सोलो एंटरप्रेन्योर्स होते हैं, हो सकता है कि आपके बिजनेस में एक ही हो, आप खुद ही चला रहे हो उस बिजनेस को, आप एजुकेशन शुरू करना चाहते हो, है ना, उसमें कुछ करना चाहते हो, ये हो सकता है आपके पास पूरी टीम हो, तो ये ऐसे आवेदन मंगाएंगे, आपकी चीजें जानेंगे कि अच्छा ऐसा ऐसा है आपका, बस आपको अनुदान मिल जाएगा। क्लियर है? तो आपको ये याद रखना कि परिवर्तन किसने शुरू किया है, है ना, परिवर्तन एक नाम है, ठीक है, परिवर्तन इज क्या है, ये एक सो एस सी सी एस आर है, है ना, सोशल रिस्पॉन्सिबिलिटी। ठीक, समझ में आ गई होगी बात आपको। अच्छा, अभी आपको मुझे कमेंट करके ये बताना है कि आईसीआईसीआई के चेयरमैन कौन है, जल्दी से। आईसीआईसीआई के चेयरमैन कौन है, एक्सिस बैंक के चेयरमैन कौन है और कोटक महिंद्रा के चेयरमैन कौन है। कोशिश करो जरा आप बता सको मुझे अगर, है ना, पॉज कर लिया करो, कोई दिक्कत नहीं, वैसे पॉज करने की जरूरत नहीं है आपको, फिर भी मुझे बता सकते हैं अगर आप। इसका आंसर क्या है दोस्तों? आंसर है एचडीएफसी। क्लियर है? चलिए अब मैं ही बता देता हूं आपको बाकी सारी चीजें। तो ये तो खैर वो थे। तो भाई सबसे इंपॉर्टेंट चीज क्या बताई मैंने आपको, परिवर्तन सीएसआर है ये, इसमें परेशान होने की जरूरत नहीं है, एचडीएफसी ने शुरू किया है, सिर्फ अनुदान देने का उनका काम है। और जो चीज आपको याद रखनी है वो ये है कि ये रहे भैया एचडीएफसी के सीईओ, क्या नाम है इनका, शशिधर जगदीशन, है ना, शशिधर जगदीशन। हेडक्वार्टर सारे ही मुंबई में है, सभी जितने भी आपने ऑप्शन देखे ना सबके सब मुंबई में ही है। बस याद रखिए एचडीएफसी के चेयरमैन शशिधर जगदीशन। और ऐसे ही बाकी चेयरमैन भी देख लीजिए, जैसे कि गिरीश चंद्र चतुर्वेदी जी, है ना, ये ये है चेयरमैन आईसीआईसीआई के गिरीश चंद्र चतुर्वेदी। और आपके एक्सिस बैंक के चेयरमैन है श्री राकेश मखीजा, और कोटक महिंद्रा के चेयरमैन है आपके प्रकाश आप्टे, है ना, ध्यान से देखिएगा। इसके एमडी और सीईओ हैं उदय कोटक, जिनके नाम से ये बैंक चल रहा है, कोटक महिंद्रा, है ना, लेकिन चेयरमैन है प्रकाश आप्टे। इस बात को बहुत अच्छे ध्यान रखिएगा, इसी में कंफ्यूजन है बहुत सारे लोगों को। क्लियर है? ठीक है, तो इनके चेयरमैन रखिए, और एमडी भी सबके अलग अलग ही हैं, जैसे कि आईसीआईसीआई के जो एमडी है वो है संदीप बख्शी, और वहीं पर आपके एक्सिस बैंक के एमडी और सीईओ है वो है अमिताभ चौधरी। ये सिर्फ एमडी सीईओ, एमडी सीईओ, ठीक है। और कोटक महिंद्रा में मैंने आपको बता दिया, कोटक, उदय कोटक खुद ही एमडी सीईओ है और चेयरमैन है प्रकाश आप्टे। क्लियर हो गया। और आंसर एचडीएफसी बैंक है, जिसने परिवर्तन नाम की सीएसआर जो है वो शुरू की है ताकि वो अनुदान दे सके। तो ये एक इंपॉर्टेंट चीज थी। अगला क्वेश्चन है दोस्तों, आपको आंसर करना है इसका। ये तो शायद आपको पता भी हो, आपने बहुत हाईलाइट से इसे सुना और देखा भी होगा कि निम्नलिखित में से कौन तमिलनाडु का पांचवा बाघ अभ्यारण्य बनने जा रहा है। बाघ अभ्यारण्य, बाघ अभ्यारण्य मतलब रिजर्व, फिफ्थ टाइगर रिजर्व है ये। और ये भी देखिए कि ये फिफ्थ तो है ही, fifth tiger reserve, fifth tiger reserve ये तमिलनाडु का है, लेकिन इंडिया का, इंडिया का ये इक्यावनवा, फिफ्टी फर्स्ट टाइगर रिजर्व है। तो ये भी याद रखिए, कभी आपसे पूछ लिया कि इक्यावनवा कौन सा है तो भी आपको बताना है। तो इसका आंसर क्या है दोस्तों, ये रहा श्री विल्लीपुथुर मेगामलाई टाइगर रिजर्व, है ना। इसमें दो, इसमें दो अभ्यारण्यों को मिला करके एक कर दिया गया है। क्लियर हो रही है बात? अब बात यह कि किसी को टाइगर रिजर्व क्यों बनाया जाता है, मतलब टाइगर को रिजर्व करने के लिए बनाया गया है, तो ऐसा क्या हुआ है? तो आपको देखिए मैं बताता हूँ थोड़ा सा। जैसे ये केरल है और ये तमिलनाडु है, मान लो इधर केरल है, है ना, ये केरल हो गया, ये मैंने केरल बनाया और ये तमिलनाडु हो गया। तो केरल में क्या हुआ है कि यहां पर जो पेरियार नेशनल पार्क है, है ना, जो पेरियार टाइगर रिजर्व है, पेरियार तो टाइगर रिजर्व है ये केरल का, ठीक है, और ये तमिलनाडु का एरिया है जहां पर आपको ये मिलेगा श्री विल्लीपुथुर और मेगामलाई, ये दो अलग अलग है, है ना, श्री विल्लीपुथुर अलग और मेगामलाई अलग, इन दोनों को मिला दिया गया और जोड़ करके क्या बना दिया है, श्री विल्लीपुथुर मेगामलाई टाइगर रिजर्व। ये दो अभ्यारण्य है दोस्तों, ऐसे बटे हुए हैं, ठीक है। श्री विल्लीपुथुर में जो है गिलहरियों को रिजर्व किया गया है, वो गिलहरियों के लिए बना हुआ था ये पूरा का पूरा, है ना। तो इन दोनों को अब मिला दिया गया। हुआ क्या है कि यहां से और यहीं पर एक वागई नदी भी बहती है, वागई नदी। वागई नदी क्या है दोस्तों, ये लुप्त होती नदी है। देखिए टाइगर रिजर्व बना देने से या किसी भी उस एरिया को रिजर्व घोषित कर देने से ये होता है कि उसमें आने वाली सारी नेचुरल चीजों को अब आप रिजर्व कर सकते हो। जो वागई नदी थी ये गायब हो रही थी, इसकी जो सहायक नदियां ये भी गायब हो रही थी। क्यों? क्योंकि तभी रिजर्व एरिया में नहीं आ रही थी। अब अगर ये रिजर्व एरिया में आएगी तो ऐसे हर कोई जाकर के उसको शोषण नहीं कर सकता। नदियों का भी शोषण होता है कि भाई जोड़ ली नलियां और बिल्कुल खेतों में पानी बिल्कुल खत्म ही कर दिया, बिल्कुल निस्तो नाबूद कर दिया नदी को। ऐसे कई सारी नदियां लुप्त हो गई और जब भी हमने टाइगर रिजर्व में उन नदियों को रखा तो वो नदियां बच गई। समझ में आ रही बात? तो वागई नदी को ध्यान में रखते हुए, उसकी सहायक नदियों को ध्यान में रखते हुए, उसको सुरक्षित रखते हुए, और दूसरा सबसे इंपॉर्टेंट पॉइंट ये था कि पेरियार जो टाइगर रिजर्व मैंने आपको बताया केरल का, केरल के जो शेर हैं इतने ज्यादा हो गए हैं वहां पर कि वो निकल निकल करके अब तमिलनाडु के इन इन एरियो में आ रहे हैं, श्री विल्लीपुथुर में और मेघामलाई में। तो क्या हो रहा है कि अब इन्हें मैं भगा तो सकता नहीं भाई, वहां ज्यादा हो गए है ना, वहां से ही निकल रहे इधर आ रहे हैं। तो हो क्या रहा है कि अब इसी के बीच में से अभी तक जब तक टाइगर रिजर्व नहीं था तो पेरियार से और तमिलनाडु के बीच में से एक ऐसे जाने के आने जाने के जो है एक तरह से रास्ते की तरह था कि भाई कोई भी आ रहा है तो ये इन जीवों के लिए हानिकारक हो सकता है, कोई इनका शिकार कर सकता है। तो अब क्या कर रहे हैं, इस पूरे एरिया को ऐसे बांध रहे हैं, समझ गए। तो तमिलनाडु के दो रिजर्व थे, है ना, अब उन दोनों को मिला करके सिर्फ एक नाम दे दिया और इसको इससे जोड़ दिया और यहां बीच में जो वागई नदी है इसको भी सुरक्षित कर लिया। बात समझ में आई? इसलिए टाइगर रिजर्व घोषित करना पड़ता है, समझ गए। तो ये कुछ कहानी थी। अब इसके बाद जो आप नाम देख रहे हो, कलक्कड़, मुंडनथुरई और या फिर अन्नामलाई टाइगर, टाइगर रिजर्व। देखिए अन्नामलाई टाइगर रिजर्व को इंदिरा गांधी टाइगर रिजर्व भी कहते हैं, ये ध्यान रखिएगा, है ना। इंडिया, इंदिरा गांधी, इंदिरा गांधी, ठीक है, इंदिरा गांधी टाइगर रिजर्व भी बोलते हैं। और ये एक तरह का नेशनल पार्क भी है, टाइगर रिजर्व तो है, नेशनल पार्क भी है, ठीक है। मुदुमलाई टाइगर रिजर्व ये भी है, ठीक है। याद रखिएगा किसको मैंने क्या कहा है, अन्नामलाई टाइगर रिजर्व क्या है भैया, ये इंदिरा गांधी टाइगर रिजर्व के नाम से भी जाना जाता है, नेशनल पार्क के नाम से जाना जाता है। क्लियर होगी बात। ये जितने भी आपने नाम देखे ना, चाहे कलक्कड़ हो, अन्नामलाई हो, मुदुमलाई हो या फिर सत्यमंगलम टाइगर रिजर्व हो, ये सब के सब कहां पर है, ये सब के सब है तमिलनाडु में।
क्लियर होगी बात? सबके सब तमिलनाडु में। और खास बात देखो, यही वो चार है। मैंने कहा ना कि तमिलनाडु को कौन सा मिला है अपना पांचवा टाइगर रिजर्व बना है, इसका मतलब इससे पहले चार रहे होंगे। तो ये जो आपके सामने दिख रहे हैं ये वही पांच है और उनमें से चार ये टॉप के हैं और ये अभी अभी नया नया बना है। और इसमें दो अभ्यारण्य है, एक श्रीविल्लिपुत्तूर और एक मेगामलाई, दोनों को जोड़ दिया और एक बना दिया। समझ में आया है ना? आप समझ गए होंगे मेरी बात को। तो मैंने बाकी भी चार लिख दिए। कभी कभी यही आ जाए कि मान लो एक और नाम लिख दूं, चार में से पूछ लूं कि इनमें से कौन सा टाइगर रिजर्व नहीं है, सिर्फ तमिलनाडु का पूछ लूं, तो तमिलनाडु बहुत हाईलाइट है, आपको बिल्कुल पता होना चाहिए, इनमें से एक भी आपके दिमाग में से गायब नहीं होना चाहिए। इतनी बार इनको देख लो, इतनी बार इनको पढ़ लो। क्लियर होगी बात? बहुत बढ़िया। और मैंने बहुत सारी चीजें बता दी। इक्यावन बा भारत का है, दोनों को मिला दिया। वागई नदी कभी पूछ लें तो वो भी याद रखना है कि वागई नदी भी है ना, उसको भी सुरक्षित कर रहा है ये। चलिए भाई आगे देख लेते हैं दोस्तों, तमिलनाडु है ना, तो ये देखिए उन्हीं के बारे में जानकारी है। आप इस स्लाइड को है ना स्क्रीनशॉट लेकर के भी पढ़ सकते हो आराम से। मैंने एक एक टाइगर रिजर्व के बारे में अच्छे से लिख दिया है, कुछ भी इसमें से छोड़ा नहीं है। हालांकि मैंने आपको बता सब कुछ दिया है, जैसे कि मैंने बता दिया आपको अन्नामलाई टाइगर रिजर्व को ही कहते हैं। देखो इंदिरा गांधी वाइल्ड लाइफ सेंचुरी है ना, नेशनल पार्क, वो देखो लिखा भी है नेशनल पार्क है एक तरह का। अच्छा, अब इसमें एक चीज और याद रखिए, जैसे जो मुदुमलाई है नेशनल पार्क, ये भी मुदुमलाई मालूम है ना, मुदुमलाई नेशनल पार्क तमिलनाडु का एकमात्र ऐसा नेशनल पार्क है जो कि तीन राज्यों से अपनी बाउंड्री शेयर करता है। सोचो ये नेशनल पार्क है और ये नेशनल पार्क तीन अलग अलग राज्यों से बाउंड्री शेयर कर रहा है, तो किससे शेयर करेगा भाई? तमिलनाडु तो है ही है। तमिलनाडु के अलावा इसकी बाउंड्री नेशनल पार्क की कर्नाटका से भी लगती है और केरला से भी लगती है। किसकी लगती है? मुदुमलाई नेशनल पार्क की। तो मुदुमलाई में खास बात तीन स्टेट से जुड़ने की है। अन्नामलाई में खास बात उसके नाम से है, इंदिरा गांधी वाइल्ड लाइफ सेंचुरी। और कलक्कड़ मुंडनथुरई में ऐसी कोई खास बात नहीं है, बस इतनी सी बात है कि ये हिस्सा है अगस्त्यमाला बायोस्फीयर रिजर्व का, तो ये भी आप ध्यान रख सकते हो, ठीक है। चलो आगे चलते हैं। और फिर ये सत्यमंगलम टाइगर रिजर्व मैंने आपको जो बताया भाई, इसमें भी कोई खास बात नहीं, बस नाम याद होना, पता होना चाहिए कि हाँ भाई तमिलनाडु में है। और बाकी आपको मालूम है पलानी स्वामी वहां के सीएम हैं और जो बनवारी लाल पुरोहित जो है वहां के गवर्नर है तमिलनाडु के, ठीक है, ये तो याद रखिए ही रखिए। पलानी स्वामी वहां के सीएम और बनवारी लाल पुरोहित जी वहां के गवर्नर हैं, ठीक है। और ये रहा इंडिया फिफ्टी फर्स्ट टाइगर रिजर्व जो आपको मिल चुका है, जिसके बारे में मैंने अच्छे से आपके सामने बात कर दी है, ठीक है। वागई नदी वगैरह मैंने सब कुछ आपको समझा दिया है, क्लियर है। ये देखो ये रही वागई रिवर, क्लियर हो रही बात। और दो जो मैंने आपको कहे थे मिला करके बनाए गए हैं, एक ये रहा श्री विल्लपुत्थुर है ना, ये एक गिलहरियों को अभ्यारण्य है गिलहरियों का, और एक मेगामलाई। तो दिख रहा है आपको श्री वेल्लुपत्थुर प्लस मेगामलाई मिला के बन गया श्री वेल्लुपत्थुर मेगामलाई। क्लियर होगी बात, दोनों को मिला दिया, वागई नदी सेव कर दी। टाइगर जो उधर से इधर आ रहे थे मालूम है ना, पेरियार से, उनको सेव कर लिया है, ठीक है। एक हजार से आसपास एक हजार किलोमीटर स्क्वायर का इसका एरिया।
ठीक है दोस्तों, चलिए अब आगे चलते हैं। अगला इंपॉर्टेंट क्वेश्चन जो मुझे लगता है कल की डेट में था वो ये है कि who has been declared as the winner of Femina Miss India World 2020। भाई आपको बताना जो वीएलसीसी के द्वारा, वीएलसीसी से ऑर्गेनाइज कर रहा था Femina Miss India World, Femina Miss India World 2020 के विजेता के रूप में कौन रहे हैं। अब आपके सामने सारे नाम दिख रहे होंगे, शुरू के तो सारे कंफ्यूजन है, मनसा, मनिका, मान्या, मनुषा, मनुषी, मनुषी, मनुषी आए है ये, ठीक है, मनुषी चिल्लर। देखिए मनुषी चिल्लर को तो आप सभी जानते ही, कोई बड़ी बात नहीं है, है ना। ये मिस वर्ल्ड रही हैं, ये मिस वर्ल्ड रही हैं, वो भी 2017 में, ठीक है। और सुमन राव, इनको भी जान लीजिए, ये मिस इंडिया है, फेमिना मिस इंडिया है, वो भी 2019 की, तो बहुत फर्क है, ठीक है। और मैं बात कर रहा हूं अभी की, मैं बात कर रहा हूं अभी की, तो कंफ्यूज नहीं होना इनमें से। देखिए इसका आंसर है मनसा वाराणसी, है ना, मनसा वाराणसी, ये है विनर मिस इंडिया वर्ल्ड की, और इन्हीं की ये फर्स्ट आई थी, है ना। और रनर अप आई है मान्या सिंह, ये यूपी से है, ये रनर अप है, तो मतलब रनर अप कहोगे आप मिस इंडिया वर्ल्ड की, ये रही, ठीक है। और मनिका शियोकन, ये क्या है, ये बनी है भैया Femina Miss India, Femina Miss India, ठीक है, समझ में आ रही मेरी बात, है ना दोस्तों। तो क्लियर हो गया, इसका आंसर क्या है, मनसा वाराणसी, ठीक है। कमेंट भी करते जाना, मुझे बताते जाना कि आपको पहले से भी इसका आंसर पता है। क्लियर, बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया। अब सुन लो भाई, जैसे कुछ और आपको मालूम चल रहा हो तो मैंने बताया जैसे कि मनसा वाराणसी जो है इन्होंने ही ये टाइटल लिया है मिस इंडिया वर्ल्ड का, और ये तेलंगाना से आती हैं। मनिका शियोकन के बारे में मैंने आपको बताया, इन्होंने मिस ग्रैंड इंडिया का लिया हुआ है ना, मिस ग्रैंड इंडिया, ये ध्यान रखना है ना, सारे नाम एक जैसे ही लग रहे हैं, मनसा, मनिका, तो ये है मिस ग्रैंड इंडिया। और मान्या सिंह के बारे में मैंने आपको बताया, ये रनर अप है, ये रनर अप है। और मनुषी चिल्लर को सभी जानते हैं, 2017, ठीक है दोस्तों, कलर नहीं दिख रहा हो तो मैं चेंज कर दूं, ये रहा, 2017 की है ये, क्या है ये, मिस वर्ल्ड है। और जो सुमन राव, ये, ये यहाँ पे जो लिखा है, कलर फिर से चेंज करना होगा, ब्लू ले लेता हूं आपको देखे तो जो सुमन राव थी ये क्या थी भैया, ये 2019 की मिस वर्ल्ड थी। क्लियर हो गया, सब बता दिया, एक बार अच्छे से स्लाइड्स को देख लो, है ना, पीडीएफ आपको उपलब्ध हो ही जाएगी, कोई बड़ी बात है नहीं। अगला क्वेश्चन है दोस्तों कि which of the following has been declared as the thirty first district of Karnataka, ठीक है, तो आपको मुझे बताना है एक बार इसका आंसर, कमेंट करो, मुझे समझाओ जल्दी से कि which of the following, यानी कि भाई निम्नलिखित में से किसे कर्नाटका के 31वें जिले के रूप में घोषित किया गया है। क्या वो बगलकोट है, बागलकोट सॉरी, रायचूर, विजयनगर, मांड्या, बल्लारी। फिर ये भी बताओ कि बागलकोट, रायचूर ये सब कहाँ आते हैं। परेशान होने की जरूरत नहीं है, सारे के सारे कर्नाटक के डिस्ट्रिक्ट लिखे हुए हैं, लेकिन इनमें से अभी एक 31वां बना है, मतलब इससे पहले 30 डिस्ट्रिक्ट थे कर्नाटक में, लेकिन अब कितने डिस्ट्रिक्ट का हो गया ये, अब हो गया है ये 31, ठीक। जैसे मध्य प्रदेश में है 52, लेकिन 53 भी अभी है, है ना, कि कभी भी बन सकता है ऐसा। तो बताइए साहब क्या होगा थर्टी फर्स्ट इनमें से, कमेंट कर करके मुझे, क्लियर है। चलो तो आपने अपना आंसर बता ही लिया, होगा, है ना। तो भैया इसका आंसर है विजयनगर। बिल्कुल सही सुन रहे हो दोस्तों, विजयनगर आपने बहुत बार सुना है। विजयनगर जिसकी खोज की थी, मालूम है ना, एक साम्राज्य था जिसकी खोज हरिहर और बुक्का ने की थी, है ना, आपने पढ़ा ही होगा इसके बारे में, हरिहर और बुक्का, ठीक है, हरिहर और बुक्का, ये शायद आपको ना दिख रहा हो, है ना, हरिहर, काला ले रहा हूं तो आ क्यों नहीं रहा, हरिहर और बुक्का, सब में एक ही कलर चाहिए इसको, ठीक है, कोई बात नहीं, जाने दो, आप तो याद है हम। तो विजयनगर हरिहर और बुक्का ने इसी की खोज की थी। और आपको याद होगा विजयनगर के ही एक महान राजा थे कृष्णदेव राय, कृष्णदेव राय, है ना, ये सबसे पावरफुल राजा माने जाते हैं इस किंगडम के, जिसका नाम था विजयनगर साम्राज्य। तो हुआ क्या है दोस्तों कि अब इसी ये क्योंकि इनको थोड़ा सा महत्व देते हुए अब क्या किया, जहां विजयनगर अंपायर था अब उसको पूरा का पूरा विजयनगर डिस्ट्रिक्ट बना दिया, जबकि अभी तक डिस्ट्रिक्ट नहीं था। आपने इतिहास में कितनी बार पढ़ा होगा, लेकिन वो जिला अभी तक नहीं था, है ना, अब ये जिला बन गया है। अब समस्या है कि जिला बनाते तो कहीं ना कहीं से कुछ लेते हैं, तो बल्लारी में पड़ता था पहले ही विजयनगर जरा सा, है ना, कोने में, अब बल्लारी से निकाल दिया और एक जिला बना दिया। और ऐसे ही होता है, है ना, शाहजहांपुर से आगर मालवा अलग कर दिया, ऐसे करके आपने सुने ही होंगे। तो जब हम किसी से किसी न किसी से तो अलग होते हैं, तो उनसे अलग करके अब ये कर दिया। बाकी सारे मांड्या, रांची, रायचूर और बागलकोट ये सब कर्नाटका के ही हैं। कर्नाटका में ही आपका बेंगलोर भी है। बेंगलोर के बारे में मैंने बहुत कुछ बताया ही है आपको। एच ए एल यानी कि हिंदुस्तान एरोनॉटिक्स लिमिटेड, उसकी वहीं पर हेडक्वार्टर भी है, माधवन जी उसके चेयरमैन है, ठीक है। वहाँ पे एक सौ सातवीं अपनी इंडियन साइंस कांग्रेस भी हुई थी, क्लियर हुई। एरो इंडिया शो भी अभी हाल ही में वहीं पे हुआ है, तो बेंगलुरु को तो याद रखना ही रखना है आपको। क्लियर हो रही है मेरी बात जो मैं आपको समझाने की कोशिश कर रहा हूं, ठीक है, बहुत बड़े दोस्तों, तो ये याद रखिएगा, ये इसका आंसर है, है ना। चलिए, तो ये सब मैंने बता दिया। अब क्योंकि कर्नाटका की बात हुई है तो भैया कर्नाटका के सीएम भी आपको पता ही होना चाहिए, येदियुरप्पा जी हैं, मत पता ही होगा, और विजू भाई राधा रुदा भाई वाला ये उसके गवर्नर है, ठीक है। येदियुरप्पा जी सीएम और विजू भाई वाजू भाई रुदा भाई वाला उसके गवर्नर। क्लियर, बाकी सारी बातें मैंने आपको बता दी, क्या क्या मिल करके बना है वो सामने लिखा हुआ है, है ना, कि विजयनगर डिस्ट्रिक्ट में भैया छह तालुक हैं, तालुक कहते हैं वहां पे, छह तालुक को मिला के बनाया गया है। कुदलीगी, हगरी बोमन्ना और हल्ली, कोट्टूरू, होविना, हग, हड्डा गली, ये सब तुमको नहीं पूछा जाएगा और तुम आगे बढ़ जाओ, <laughs> ठीक है, तुमसे सिर्फ इतना पूछा जाएगा थर्टी फर्स्ट क्या है, वो कर्नाटका पीएसीएस वालों के लिए अलग है, उनको पता होना चाहिए। भाई क्वेश्चन नंबर फाइव है, which of the following states has announced to set up. भाई सीधी बात है कि कौन से स्टेट ने अभी भी कहा है कि हम thunder storm research bed test bed लगाएंगे। देख रहे हो आप, थंडर स्टॉर्म, थंडर स्टॉर्म मतलब समझ रहे हो ना, वो जो बिजली जैसे ये बादल है ना, बादल कड़कड़ाए और ऐसे बिजली गिरी, तो एक बेड बनाया जा रहा है, थंडर स्टॉर्म के लिए बेड बनाया गया है और वो टेस्ट बेड है, दिख रहा है, मतलब ये आया और बेड पे गिरेगा, तो आकर्षित करने के लिए कुछ ना कुछ तो होगा, ऐसा नहीं है, है ना, क्योंकि ये भी तो चार्ज पार्टिकल ही है, आपको पता ही है, कोई बड़ी बात नहीं। चार्ज पार्टिकल को खींचने के तरीके बहुत सारे होते हैं, होते ही हैं, एंटीना है, कुछ भी है, समझ गए। तो ये बेड कौन लगा रहा है और क्यों जरूरत पड़ गई? तो ये बेड जो है ये उड़ीसा लगवा रहा है दोस्तों, है ना। उड़ीसा का जो बालासोर डिस्ट्रिक्ट है, बालासोर डिस्ट्रिक्ट, बालासोर डिस्ट्रिक्ट जो है वहां ये बेड लग रहा है। अब इसका उद्देश्य क्या हो सकता है दोस्तों थंडरस्टॉर्म रिसर्च बेड लगाने के लिए? भाई देखिए होता क्या है कि बहुत सारे जो जान मान की हानि होती है जब भी बिजली गिरती है, है ना, और आपको मालूम है वैसे भी तटीय राज्यों में से एक है, तो जब भी जान मान की हानि होती है तो बहुत सारी हानि हो जाती है, लॉस ऑफ प्रॉपर्टी हो जाती है। तो क्या कर रहे हैं, इसको बचाने के लिए हमने बेड बनाया हुआ। तो ये बेड क्या करेगा कि बिजली को आकर्षित करेगा अपनी तरफ, जो भी थंडरस्टॉर्म गिरेगा तो उसमें आकर गिरेगा तो बच गए जान मान। और फिर अगर ये बिजली है तो एनर्जी है, एनर्जी का इस्तेमाल कर लेंगे, समझ गए, ऐसे काम हो रहा है यहाँ पे। तो थंडरस्टॉर्म रिसर्च टेस्ट बेड तो आप समझ गए कितना इंपॉर्टेंट, आपको बिल्कुल पता होना चाहिए। क्वेश्चन ऐसे ही रहेगा, सारे साउथ इंडियन जितने भी स्टेट्स है वो लिख दिए जाएंगे आपके सामने। कर्नाटका, कर्नाटका का थर्टी फर्स्ट आपने देख लिया जिला बना हुआ है, क्लियर होगी बात। तमिलनाडु में आपने देख लिया कि उसके पास फिफ्थ टाइगर रिजर्व आ गया है अपना, जो कि पूरे भारत का इक्यावनवा है, ठीक है। श्री विल्लुथेर जो भी नाम है वो आपको याद होना चाहिए। समझ में आ रही मेरी बात जो मैं आपसे कह रहा हूँ। और उड़ीसा में अभी बन रहा है thunderstorm research test bed. तो साउथ इंडिया में बहुत सारे काम हो रहे हैं, इनको याद रखिएगा, ठीक है। कर्नाटका में ही बेंगलुरु है, आपको पता ही है। चलिए बहुत बढ़िया दोस्तों, आगे चलो, चलिए ठीक। तो ये है। और नवीन पटनायक, जैसा आपको पता ही है, नवीन पटनायक जी वहां के सीएम हैं और वहां के गवर्नर है गणेशी लाल जी, ठीक। चलो बहुत बढ़िया भैया। और इसमें जो उतने ही भागीदार है वो आपको पढ़ने की जरूरत नहीं है कि कौन कौन मिलकर के काम कर रहा है, कि मिनिस्ट्री ऑफ अर्थ साइंस है कि नहीं है। यूपीएससी वालों को थोड़ा सा डिटेल में पता होना चाहिए, क्योंकि उनसे ये भी पूछ लिया जाता है कि बताइए बताइए कौन कौन सा क्या है, ठीक है। तो उड़ीसा का बालासोर डिस्ट्रिक्ट में ये बन रहा है। लास्ट क्वेश्चन दोस्तों जो मुझे इंपॉर्टेंट लगा कल की डेट में जो था वो ये था कि भैया कि वन्य जीव फोटोग्राफर खिताब किसे दिया गया है ये, है ना, वन्य जीव फोटोग्राफर खिताब, और वो भी 2021 का, ठीक है। Who has been awarded with the wildlife photographer, ये फोटो खींचने वाला कौन है भैया, साल का सबसे बेस्ट फोटोग्राफर आपको बताना है। क्या वो रॉबर्ट एरविन है? कमेंट करिए। निक निकोलस है, मार्टिन बेली है, मार्क फिट्जपैट्रिक है, कौन है इनमें से? कमेंट करके मुझे बताओ, ठीक। तो इसका आंसर है रॉबर्ट एरविन, ठीक है दोस्तों। क्यों है ये, क्यों बने ये, है ना, इनकी जो फोटो का संग्रह है उसका नाम है बुश फायर। बुश फायर को मिला है ये अवार्ड। अब आप समझ गए होंगे कि ऑस्ट्रेलिया के, याद होगा सभी को, ऑस्ट्रेलिया के क्वींसलैंड में, क्वींसलैंड के जो जंगल थे उनमें बहुत भयानक आग लग गई थी, सबको याद है, भूले तो नहीं हो वो आग में, है ना। तो उसमें ड्रोन की मदद से बहुत सारी फोटोज खींच खींच के इन्होंने सोशल मीडिया पर अपलोड की थी। उसी संग्रह का नाम था बुश फायर। तो इनको जिसके लिए अवार्ड मिला है वो बुश फायर के लिए कि इतने रिस्क एरिया में भी जाकर के सब कुछ बताया। तो देखिए फोटोज से होता क्या है, ड्रोन से होता क्या है। ड्रोन एक तो सब जगह नहीं जा पाते, ड्रोन जहां जहां गए तो हमें दिखे कि वहां जानवर फंसे, तो हमने वहां पर रेस्क्यू ऑपरेशन किए, समझ गए। तो इसी से मदद मिली ना हमें, फोटोज से तो मदद मिली ना कि कौन कहां पर है, वरना कैसे मालूम चलता, समझ में आ रही है मेरी बात। तो इस वजह से है ना, बहुत मतलब बहुत इंपॉर्टेंट चीज हो गई है एक तरह से। उतने बड़े जंगल में जब आग लगी, कई समय तक आग लगी रही, चलती रही, कितने सारे जानवर खत्म हो गए, मर गए, तो बुश फायर के नाम से जो है, तो भैया क्वींसलैंड में ऑस्ट्रेलिया के जो जंगलों में आग लगी थी उसके ऊपर दोस्तों ड्रोन से इन्होंने फोटोज खींची थी, उसका संग्रह बुश फायर है। इसी को ध्यान में रखते हुए इन्हें वन्य जीव फोटोग्राफर का खिताब दिया गया है। नाम याद रख लीजिए, रॉबर्ट इरविन है, इंपॉर्टेंट है। इस तरह के क्वेश्चन को लोग इंपॉर्टेंट नहीं मानते, उन्हें जाने देते हैं, पर आपको इंपॉर्टेंट रखना है। तो आज की डेट में मेरे पास छह जो मुझे लगा कि इंपॉर्टेंट है, है ना, और ये इसका एक्सप्लेनेशन है, इसका आंसर ए ही है, ठीक है। बाकी सब यहाँ पे लिखा है जो मैंने आपसे कह दिया है। क्लियर हो गया दोस्तों, है ना। तो होप सो कि ये PDF आपको मैं दे दूंगा, चिंता नहीं करो, अपलोड हो जाएगी, है ना, सारी की सारी। ठीक, इसको वापस से आ जाते हैं कहां पर, अपन अपने एरिए में, और ये रहा। क्लियर है गाइस, है ना। तो होप सो आपको ये वीडियो बहुत अच्छी लगी होगी। बताना मुझे कैसे लगे क्वेश्चंस, आपको अच्छे लगे हो तो भी ठीक, और नहीं भी लगे तो भी पढ़ना तो पड़ेगा ही है ना, क्योंकि ये तो इंपॉर्टेंट ही, इन, इससे ज़्यादा इंपॉर्टेंट क्या हो सकता है, ठीक है। तो आपको करना कुछ नहीं, इस वीडियो को शेयर करना, लाइक करना, जो भी तैयारी कर रहा है उसको ज़रूर भेज देना ताकि बेचारे को मिल जाए, कचरा से बच जाए। कचरा बहुत है, समझ पा रहे हो ना मेरी बात, है ना। बहुत सारी चीज़ें आपको जानने की जरूरत नहीं है, करंट अफेयर इतना सारा थोड़ी ना होगा, आपको मालूम है कुछ ही तो क्वेश्चन रहते हैं, तो इंपॉर्टेंट ही होने चाहिए, समझ पा रहे हो। बस छः के छः दिख रहे हैं आपको इंपॉर्टेंट, ठीक है। मैं आपके लिए टॉप टेन टॉप फिफ्टी नहीं लाऊंगा, ऐसा कुछ नहीं होता है, समझ पा रहे हो। वो डिपेंड करता है कि उसमें खास चीज़ें कितनी है, इसमें खास चीज़ें छह ही थी। अगले वीडियो में आपके लिए फिर से मैं वही खास चीज़ें लाऊंगा जो मुझे बिल्कुल लगेंगे कि हाँ भाई है, नेचुरल है, आ सकता है। क्लियर हो गई बात। चलिए, तो आपने मुझे सुना उसके लिए बहुत बहुत धन्यवाद दोस्तों। जय हिंद, जय भारत।